शेमारू के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
ए बिटिया, हमारी बहुरिया के हाथ में हमरे बेटे का नाम लिखना, अमित।
अमृता, हमें तुमसे कुछ जरूरी बात करनी है, जरा इधर आओ।
अरे मेहंदी तो लगने दे।
अम्मा, हमें जरूरी बात करनी है, अभी आओ।
आ, हम अभी आते हैं। क्या बात है अमित जी, आपने ऐसे मेहंदी के बीच से क्यों बुला लिया हमें?
क्योंकि हमसे अब आशी का दर्द और बर्दाश्त नहीं होता। हम सारे फंक्शन खत्म होने तक का वक्त दे रहे हैं आपको। या तो आप सबको सच सच बता दीजिए कि आशी और कुणाल की बचपन की शादी नकली थी, और या फिर आपका और हमारा रिश्ता नकली बन के रह जाएगा। बहुत सोच समझ के फैसला लीजिएगा, क्योंकि अब हमारा रिश्ता दांव पर है। आपको कोई एक चीज चुननी है, या तो अपने बेटे की ममता या फिर अपना पति।
अरे माँ, बाबा, तुम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हो? बातें बाद में कर लेना प्लीज। चलिए, सब आपका वेट कर रहे हैं। चलो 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 माँ, चलो।
क्या हुआ बिटवा?
कुछ नहीं हुआ अम्मा।
हम जानते हैं तू क्या सोच रहा है। आशी और कुणाल का रिश्ता खत्म हो जाए, यही सोच रहा है ना? और हमें समझ में नहीं आ रहा कि यहाँ उर्मिला अपने लल्ला के बच्चे की अम्मा और उधर आशी कुणाल के बचपन की दुल्हन। हमने कुछ समझ में नहीं आ रहा।
काश आपको बता पाते कि बचपन की वो शादी नकली थी। अम्मा, वो सब छोड़ो, वो बाद में बात करेंगे, अभी फंक्शन को एंजॉय करो।
ठीक है बेटा।
आशी बिटिया, तूने हम सबकी छोटी से छोटी खुशी का ख्याल रखा। हम भी जी जान लगा देंगे कि इस जश्न के खत्म होने से पहले तुझे तेरी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी मिल जाए।
आपके पति का नाम? सिड।
सिड।
आशी अब भी इसके बारे में क्यों सोच रही है? ये तेरी जिंदगी में नहीं, पता नहीं तेरी किस्मत में किसका नाम लिखा है।
आपने बताया नहीं आपके पति का नाम। बताइए ना, आपके पति का नाम क्या है?
कुणाल। इसके पति का नाम कुणाल है, कुणाल लिख।
हम कह रहे थे ना, हम हैं इनके पति। लिखिए आप।
आशी को मेहंदी मैं लगाऊंगी, तुम जाओ, तुम जाकर माँ की मेहंदी पूरी करो।
सिड, क्या हुआ तुम्हें? तुम ठीक हो?
गीत, मुझे थोड़ा हेडेक हो रहा है, प्लीज कॉफी ले आओगे?
मैं अभी लाई।
ये क्या कर रहे हो?
अरे दे ना।
आशी चुपचाप कर, समझी कर ले।
तुझे मेरी कसम।
ये सही नहीं है।
आशी तुझे मेरी कसम।
नहीं तू समझाना देखो।
तुझे मेरी भी कसम। चुपचाप मेहंदी लगा ले।
ये बन गया पिकॉक।
ये तो बदन जैसे लग रहा है।
आशी, तू अपनी हथेली पे सिड का नाम लिखने से कतरा रही है, लेकिन भगवान जी ने तो तेरी किस्मत में उसका ही नाम लिखा है। I pray कि तुम दोनों जल्दी से एक हो जाओ।
आप मेहंदी नहीं लगवाएंगी? आप भी लगवा लीजिए।
मन तो बहुत है कि सबकी खुशियों में शामिल हो जाऊं, लेकिन जानती हूँ यहाँ सब लोग मुझसे, मेरे परिवार से नाराज हैं। आखिर नकुल ने जो गिरी हुई हरकत करी है उसके लिए मैं खुद बहुत शर्मिंदा हूँ। उसे भाई बोलने में भी शर्म आ रही है मुझे तो।
अब ये इसका क्या नया drama है?
बाबा, हम जानते हैं कि नकुल ने जो किया वो माफी लायक नहीं है, पर इसमें गीत की क्या गलती है?
जब से ये घर सिड के हाथों में गया है, इस लड़की ने हमें बेइज्जत करने का कोई मौका नहीं छोड़ा है।
आंटी, मैं जानती हूँ कि मैं थोड़ा भटक गई थी, लेकिन मेरा यकीन मानिए अब मुझे एहसास हो गया है कि परिवार क्या होता है। इतने टाइम आप सब लोगों के साथ रही, लेकिन आज आपकी इतनी बड़ी खुशी में अकेलापन सा महसूस हो रहा है। ऐसा लग रहा है कि जैसे मैं कोई बाहर वाली हूँ। प्लीज आंटी, हो सके तो मुझे माफ कर दीजिए।
बाबा प्लीज हमारे लिए।
ठीक है।
अब तो अंकल ने भी मुझे माफ कर दिया, अब आप आंटी मुझे माफ कर दीजिए ना। Thank you aunty, मैं कल भी आपके साथ थी और आगे भी आप ही के साथ में रहूंगी।
अरे वाह माँ, आपकी मेहंदी का रंग तो बहुत गहरा है। लगता है बाबा आपसे अभी भी बहुत प्यार करते हैं।
चुप पागल। अब, अरे कुणाल, तूने कुछ खाया नहीं?
आशी इधर आ, इधर आ। हम्म, तेरी मेहंदी बता कैसी है, दिखा। वाह यार, तुम्हारी मेहंदी का रंग कितना गहरा है। I am very sure तुम्हारा पति तुमसे बहुत प्यार करता होगा।
निधि
सही कह रही है निधि, कोई तुम्हें दिलो जान से प्यार करता है, तभी मेहंदी का रंग इतना गहरा चढ़ा है। You are lucky Ashi.
हाँ आशी, तुम्हारे हाथों में मेरे प्यार का रंग चढ़ा है। अब तो मान लो कोई है जो तुम्हें सच्चे दिल से चाहता है।
ओहो गीत, तुम्हारी मेहंदी का रंग इतना फीका। सिड तुम्हें सच में भी प्यार करता है ना?
कोई बात नहीं गीत, क्या हुआ अगर मेहंदी का रंग गहरा नहीं चढ़ा तो? हमारी दोस्ती का रंग तो गहरा है।
सो गाइस, लड़के वाले और लड़की वाले खेलेंगे म्यूजिकल चेयर। अब देखते हैं कौन जीतता है, किसका राज चलता है इस घर पर, दुल्हन का या दूल्हे का। मनोज, चेयर्स लगाओ।
गजब के लोग हैं, यहाँ हमारी जिंदगी में भूचाल आया पड़ा है। हमारे पति की दो दो शादियां हो रखी हैं और ये लोग शादी की सालगिरह का जश्न मना रहे हैं। चाहे जो भी हो जाए, हम तो अपने पति से अलग होने से रहे।
आज चाहे जो हो जाए, अमृता को हमारी बात माननी होगी।
हे राम जी, अमित जी तो हाथ धोकर हमारे पीछे पड़े हुए हैं। क्या करें, हमारे पास तो सिर्फ ये जश्न खत्म होने तक का वक्त है।
बाबा की टीम में होंगे बाबा, कुणाल और सिड, और माँ की टीम में होंगे माँ, आशी, निधि और गीत। मैं और दादी म्यूजिक प्लेयर्स। सो उप्स,
इस खेल का हिस्सा है, इसे परिवार का हिस्सा समझने की गलती मत करना।
ये तो बस एक कुर्सी है, धीरे धीरे तुझसे सारी वो चीज छीन लूंगा जो मेरी है।
बाबा,
बाबा आप प्लीज आइए बैठिए।
हाँ।
आशी, गेम है।
It's okay, चुपचाप बैठ जा, समझी?
निधि, बाबा है।
बाय।
काकी माँ।
रहने दे।
आशी, इस खेल में हम दोनों एक साथ, लेकिन सिड को जीतने के खेल में मैं तुम्हारे खिलाफ हूँ, तो तुम्हें तो किक आउट करना ही होगा।
आशी बैठ। मनोज, चलो अब ये लास्ट राउंड है। अब ये राउंड किसी एक टीम को जिता देगा और एक टीम को हरा देगा। So one, two and three.
जीतेंगे तो आज हम ही।
तुम्हारी एक खुशी के लिए एक बाजी तो क्या, जिंदगी की हर बाजी हार जाऊं।
ये तो टाई हो गया, एक गेम बाबा जीते और एक गेम माँ। अब पता कैसे चलेगा इस रिश्ते में कौन किस पर भारी?
विद्या दी, भारी तो कोई किसी पे तब पड़ेगा ना जब दो लोग अलग हों। शादी में दो दिल, दो लोग जुड़ के एक हो जाते हैं, उनके सुख दुख एक हो जाते हैं। तो पलड़ा चाहे हल्का हो या भारी, दोनों के लिए एक ही है, क्योंकि पति पत्नी दो नहीं एक है और दोनों को एक दूसरे को समझना ही होगा।
आशी ने एकदम पक्की बात कही है, एक दूसरे को समझना होगा।